हेलो प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का फिर से स्वागत है Abhipsa Education For Excellence में। तो अध्याय दो की जर्नी चालू हो गई है और अध्याय दो में दो वीडियो में दे चुका हूं। दो वीडियो में आप लोगों को क्या क्या कवर कराया बोला मैं, ये मैं तीनों चीज कवर करवा दिया हूँ। ये तीनों चीज मैं कवर करवा दिया हूँ बोला मैं, ये तीनों चीज मैं कवर करवा दिया हूँ। अब अगर आप लोग अगर ये तीनों को अच्छे से पढ़ के रखे हुए हो तो आपको अब ये क्वेश्चंस बनने वाले हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैं अब दो अंक के क्वेश्चंस को डील करूंगा। तो इस वीडियो में और अगले वीडियो में दो अंक निर्धारित प्रश्न में डील करने वाला हूं। तो दो वीडियो बनाऊंगा दो अंक निर्धारित प्रश्न में और उसके बाद चार अंक निर्धारित प्रश्न करवाऊंगा। तो आप लोग ना जबरदस्त तरीके से ये जो है ना, ये जो टॉपिक इसको भाई पढ़ के आना, दो वीडियो में इसको कंप्लीट किया हूँ, बहुत जबरदस्त है। अड़तालीस सूत्र अड़तालीस सेकंड भी नहीं लगेगा बोला था याद करने के लिए, और आप लोग को याद हो गया होगा। ठीक है, तो देखो प्रश्न कैसे आता है, यहाँ पे ध्यान से देखो प्रश्न कैसे आता है, पहले ध्यान से देखना है, उसके बाद क्या है, sine inverse sine two pi by three का मान ज्ञात कीजिए। एक चीज हमेशा याद रखना जो आप लोगों को पहले भी बता चुका हूं, देखो पाई, पाई होता है ये क्या है रेडियन में और डिग्री में होता है एक सौ अस्सी, याद आया? और तो टू पाई क्या होगा, पाई की जगह सिर्फ एक सौ अस्सी रख दो, तो एक सौ अस्सी गुणा दो कितना हो गया तीन सौ साठ। हाँ सर ये तो मालूम है, क्यों बता रहे हो, क्योंकि मेरे को लगता है कि आप लोग नहीं पढ़े होगे। पढ़ लिए हो, नहीं बताऊं, चलो पढ़ लो। तो ये अगर मैं बोलूं पाई बाई टू कितना होगा, तो एक सौ अस्सी बटा दो, पाई की जगह एक सौ अस्सी रख दो यार, ये देखो ना पाई की वैल्यू तो रखा ना एक सौ अस्सी है ना, आप रेडियन से डिग्री में कन्वर्ट करो वही आएगा, वही आएगा। तो ठीक है, पाई बटे दो मतलब एक सौ अस्सी बटे दो हो गया नब्बे, ये हो गया नब्बे। अब उसके बाद क्या है, पाई बटा तीन कितना हो जाएगा, पाई बटा तीन, यहाँ पे क्या रख दो एक सौ अस्सी, तो कितना हो जाएगा साठ। पाई बाई फोर कितना होगा, पाई बाई फोर कितना होगा फोर्टी फाइव होगा, करके देख लो। और पाई बाई सिक्स कितना होगा, पाई बाई सिक्स थर्टी होगा। हाँ या ना बोल, तो आप लोग को ये पता होना चाहिए। अब ध्यान से देखो, अब हम लोग को क्या दिया हुआ है दो नंबर के लिए, देखो इतना इजी क्वेश्चन आता है, बाप रे। देखो क्या दिया हुआ है, सबसे पहले क्या दिया हुआ है उसको हम लोग प्यार से लिखेंगे, sine inverse, sine inverse sine two pi by three, two pi by three. अब कई लोग क्या करेंगे, रफली में बोला रफली ये और ये कट जाएगा रफली, तो क्या बचा, क्या बचा टू पाई बाई थ्री, और इसको कई लोग बोल देंगे आंसर। तो जैसे कई लोग बोलेंगे इसको आंसर, तो आप लोग क्या करना, आप लोग क्या करना मैं बता रहा हूं, ऐसा करना, और ऐसे करके काट देना। गलत है ये, बधाई हो, गलत है। सर कैसे गलत हुआ सर? गलत है ये, है गलत, ठीक है। अब ध्यान से देखो सही क्या है उसको मैं लिख रहा हूँ, सही क्या है उसको मैं लिख रहा हूँ बोला मैं। देखो क्या दिया हुआ है, sine inverse, sine inverse sine sine two pi by three. तो कभी भी भाई, कभी भी ना रफली इन लोगों को काटने से पहले ना साइन इनवर्स का ना परिसर देखा करो। साइन इनवर्स का परिसर होता है हम लोग को मालूम है। यहाँ पे लिखना कि चूंकि, चूंकि जो ओवरऑल साइन इनवर्स है ना, ये देखो क्या आया है टू पाई बाई थ्री, और मैं बोला गलत है, तो रफ में करके देखना टू पाई बाई थ्री को क्या बोलते हैं, टू पाई बाई थ्री को क्या बोलते हैं। देखो ये है two pi by three, pi की जगह एक सौ अस्सी रख दो, पाई की जगह एक सौ अस्सी रख दिया मैं, बटा तीन, ये तीन एकम तीन, तीन छक्के अट्ठारह, तो साठ हुआ, तो ये एक सौ बीस डिग्री आ गया, एक सौ बीस डिग्री। और हमारा जो ओवरऑल साइन इनवर्स का रेंज होता है, परिसर होता है, वो क्या होता है, वो साइन इनवर्स का जो रेंज होता है वो होता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक होता है। पाई बाई टू को बोलते हैं माइनस नब्बे डिग्री से ये धन नब्बे डिग्री के बीच में होता है, जिसमें माइनस नब्बे और धन नब्बे इंक्लूडेड होते हैं। तो 120 तो आउट ऑफ रेंज हो गया, मतलब साइन इनवर्स के फंक्शन में ये जो टू पाई बाई थ्री है, मतलब 120 डिग्री, 120 डिग्री आता ही नहीं, आता ही नहीं, तो आप कैसे बोल दिए ये ये कट के ये हो जाएगा। तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन में, ऐसे क्वेश्चन में रेंज देखते हैं, तो ये हमारे रेंज में नहीं है, तो इसको सबसे पहले रेंज में लाना पड़ेगा, रेंज में लाना पड़ेगा। माइनस नब्बे और नब्बे तक रेंज में लाना पड़ेगा। ये अभी कितना है, 120 है। ये आपका रफ वर्क है, ये रफ वर्क, रफ वर्क, ये फेयर वर्क में, ये ये परिसर है, ये परिसर आप लिख सकते हो, परिसर, ये परिसर है भाई साइन इनवर्स का। अब क्या करें हम, अब इसको रेंज में कैसे लाएं, तो देखो कैसे लाते हैं, चतुर्थांश याद रखना। तो देखो ये कर दिया मैं साइन इनवर्स, ये कितना दिया हुआ है, ये कितना दिया हुआ है बोला, ये कितना दिया हुआ है सर 120 है, देखो निकाला हूं 120। तो 180 में, 180 में अगर मैं 60 माइनस कर दूं, 180 में 60 माइनस कर दूं तो क्या हो जाएगा, 180 में 60 माइनस कर दिया तो 120 आएगा। तो ये हुआ साइन। अब ये जो 120 है, 120 लिखा हुआ है, इसको मैं क्या कर रहा हूं, इसको मैं 180 माइनस 60 भी कर सकता हूं। यहाँ पे रेडियन में दिया है तो यहाँ पे भी रेडियन में लिखेंगे। 180 का मतलब पाई माइनस 60 का मतलब होता है pi by three, pi by three. इसीलिए बोला ये याद होना चाहिए, इसीलिए बोला मैं। क्लियर है? अब देखो इसके आगे का काम कर रहा हूं। ये हुआ साइन इनवर्स, ये हुआ साइन इनवर्स और ये क्या है साइन। अब देखो साइन 180 माइनस थीटा, सबसे पहले देखते हैं कि पेयर चेंज होगा कि नहीं। 180 में चेंज नहीं होता, 180 में चेंज नहीं होता तो साइन थीटा लिख दो। देखो साइन 180 माइनस थीटा, थीटा की जगह क्या है? पाई बाई थ्री, और sine pi minus pi by three, pi है तो पाई में चेंज नहीं होता तो सीधा साइन थीटा लिख दूंगा, थीटा की जगह पाई बाई थ्री है तो sine pi minus pi by three क्या हो गया? Sine pi by three, sine pi by three, sine pi by three. अब ये कौन से चतुर्थांश में है? 180 माइनस थीटा दूसरे चतुर्थांश में होता है और दूसरे चतुर्थांश में साइन धनात्मक होता है तो यहाँ पे धनात्मक लगेगा। अब रफली बोल सकते हैं कि ये और ये कट गया तो हमारा आंसर क्या आ गया फाइनली? पाई बाई थ्री। और अगर ध्यान से देखोगे तो पाई बाई थ्री का मतलब होता है 60 और ये 60 माइनस नब्बे और 90 के अंदर ही है, तो हमारा जो आंसर आएगा वो पाई बाई थ्री आएगा। हमारा आंसर पाई बाई थ्री आया। समझ में आया? हमारा आंसर क्या आया? पाई बाई थ्री आया। गजब। तो ये हो गया क्या? ऐसा करते हैं तो क्वेश्चन नंबर टू देखो। क्वेश्चन नंबर टू देखने से हमें क्या दिख रहा है वो देखते हैं। सबसे पहले है कॉस इनवर्स, जो दिया है उसी को उतार लो। Cos inverse cos two pi by three. अब हमें कॉस इनवर्स का परिसर मालूम है। क्या होता है परिसर? कॉस इनवर्स के केस में परिसर होता है जीरो और जीरो और पाई के बीच में, जीरो और पाई के बीच में। तो ये कितना दिया हुआ है? Two pi by three. Rough में करेंगे भाई, two pi by three, two pi by three क्या होता है? टू पाई की जगह एक सौ अस्सी लिख दो बटे थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, जीरो, ये एक सौ बीस डिग्री दिया हुआ है। तो देखो ये पाई का मतलब क्या होता है, अगर मैं डिग्री में लिखूं तो पाई का मतलब होता है 180 डिग्री। तो आप देखो ये जो टू पाई बाई थ्री है जिसका वैल्यू डिग्री में होता है 120 डिग्री, क्योंकि अब रेडियन में तो ये क्या है तुरंत मालूम नहीं चलता ना, तो 180 रख के देख लिया करो। तो हमारा जो रेंज है वो कहाँ से रहता है? जीरो से 180 तक रहता है। तो क्या वो जीरो और 180 के बीच में है? तो रफली बोल सकते हैं कि ये और ये कट गया, रफली बोल सकते हैं ये और ये कट गया, और फिर लिख दीजिए two pi by three, two pi by three, ठीक है। रफली बोलते हैं, एक्चुअली देखो होता क्या है, कॉस इनवर्स कॉस एक्स, ठीक है। तो ये रफली कट के क्या मिलता है? एक्स मिलता है। और जिसमें कॉस इनवर्स का पूरा जो रेंज है ना वो जीरो से 180 के बीच होना चाहिए। सब में ऐसी होता है, मैं इसमें बता रहा हूँ। तो ये जो कॉस एक्स लिखा है इसको चलो मैं y मान लेता हूँ, कॉस एक्स को मैं y माना। अब अगर मैं x की वैल्यू निकालूंगा तो क्या हो जाएगा? कॉस इनवर्स y हो जाएगा, कॉस इनवर्स y हो जाएगा, ठीक है। तो देखो अब left hand side, left hand side देखना, इसको देखो, इसको देखो, तो यहाँ पे ये कॉस एक्स की वैल्यू में y पुट किया तो ये कॉस इनवर्स कॉस एक्स की वैल्यू में y लिया, कॉस एक्स की वैल्यू क्या लिया, y। और कॉस इनवर्स एक्स की वैल्यू क्या है, कॉस इनवर्स एक्स की वैल्यू क्या है, ओवरऑल इस पूरे की वैल्यू क्या है, x। तो देखो मेरे को x मिला। तो जब मैं इसको सॉल्व किया कॉस इनवर्स कॉस एक्स को, तो ये मेरा x मिलता है, जिसको रफली बोल देते हैं कि ये और ये कट के हम लोग को यहाँ पे जो रहता है वो मिलता है। पर ये सेल्फ एडजस्टिंग प्रॉपर्टी से हम लोग सिद्ध करते हैं। और जिसमें ये बात इंपॉर्टेंट है कि आपका जो इनवर्स वाला जो फंक्शन है उसकी रेंज क्या है। ये तभी ये तभी होगा जब कॉस के केस में रेंज इतना होगा, और साइन के केस में अगर करता तो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक होना चाहिए। तो आप लोग को इतना नहीं जाना है, ये रफली कटता है, इसका ध्यान रखना। सेल्फ एडजस्टमेंट प्रॉपर्टी से ये आता है और ये ये कट के यहाँ पे वाला फंक्शन आ जाता है, रफली हम लोग बोलते हैं। और ये सदियों से चली आ रही परंपरा, तो आगे भी बढ़ाते रहेंगे, बस ये समझ लेना और ये रेंज का केयर करना। क्लियर है क्या? तो ये आगे आप थर्ड वाला आप लोग करोगे। अब ये थर्ड वाला आप लोग करोगे तो थर्ड में दिया क्या है एक्चुअली बताऊं कि tan inverse tan inverse tan two pi by three. तो tan इनवर्स के केस में परिसर क्या होता है, परिसर परिसर क्या होता है, पीछे पन्ना पलटाओगे तो आप लोग को पता चलेगा कि माइनस पाई बाई टू से लेकर पाई बाई टू के बीच में रहता है, और पाई बाई टू ये इक्वल नहीं लगता, ये इक्वल नहीं लगता, साइन के केस में लगता है ना, साइन के केस में लगता है, साइन के केस में हम लोग को लगता है। ठीक है, तो ध्यान से देखते रहना, ये साइन के केस में लगता है। क्लियर है क्या यहाँ तक बात? क्लियर है भाई यहाँ तक बात, ओके। तो देख लेते हैं टू पाई बाई थ्री क्या है। अभी तो निकाले से क्या टू पाई बाई थ्री एक सौ बीस था, एक सौ बीस था, हाँ, तो टू पाई बाई थ्री एक सौ बीस था। क्या एक सौ बीस माइनस नब्बे और नब्बे के बीच में है? क्या एक सौ बीस माइनस नब्बे और धन नब्बे के बीच में है क्या? ये तो एक सौ बीस है, एक सौ बीस है, तो एक सौ बीस तो नहीं है, तो ठीक है, ठीक है, इसको मैं चेंज कर लूंगा। क्या मैं एक सौ बीस को, क्या मैं, क्या मैं इस एक सौ बीस को क्या लिखूं, एक सौ अस्सी माइनस साठ लिख सकता हूं। आप बोल सकते हो सर नब्बे प्लस तीस भी तो लिख सकते हैं, ठीक है वही कर दो, नब्बे प्लस तीस, ठीक है, नब्बे प्लस तीस ना, तो pi by two, pi by two plus नब्बे प्लस तीस बोले, तीस को क्या बोलते हैं, पाई बाई सिक्स, ठीक है, नब्बे प्लस तीस, ठीक है, नब्बे प्लस तीस क्या होता है, एक सौ बीस। तो यहाँ पे देखो अब टेन इनवर्स, अब देखो क्या है, टेन पाई बाई टू का मतलब नब्बे, तो टेन नब्बे प्लस थीटा के रूप में दिख रहा है, टेन नब्बे प्लस थीटा, चतुर्थांश वाला मैं कंसेप्ट लगा रहा हूँ। नब्बे में क्या होता है, पेयर चेंज होता है, तो टेन का पेयर क्या होता है, टेन का पेयर कॉट होता है, तो कॉट थीटा लिख देते हैं, कॉट और थीटा की जगह क्या है, पाई बाई सिक्स, ऐसी तो लिखते हैं ना, टेन नब्बे प्लस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा, थीटा की जगह है पाई बाई सिक्स, पाई बाई सिक्स। अब टेन नब्बे प्लस थीटा कौन से चतुर्थांश में होता है? नब्बे प्लस थीटा दूसरे चतुर्थांश में, और दूसरे चतुर्थांश में, दूसरे चतुर्थांश में टेन क्या रहता है? टेन ऋणात्मक रहता है कि धनात्मक? सर ऋणात्मक रहता है, क्योंकि दूसरे चतुर्थांश में सर सिर्फ साइन ऑफ कॉसेक ही है जो धनात्मक रहते हैं, तो ये ऋणात्मक रहता है, तो यहाँ पर ऋणात्मक कर देंगे। ध्यान से देखो, अब, अब दिक्कत वाली बात क्या हो गई? दिक्कत वाली बात क्या हो गई? दिक्कत वाली बात तो कुछ नहीं हुई है, एक बार करके देखते हैं। ये हुआ टेन इनवर्स, ये टेन इनवर्स, ध्यान से देखना भी। तो कॉट ये थर्टी है, कॉट थर्टी की वैल्यू आप लोग को पता होनी चाहिए। तो कॉट थर्टी की वैल्यू क्या होती है? कॉट, ये कॉट, ये पाई बाई सिक्स क्या है? थर्टी है, तो कॉट थर्टी, कॉट थर्टी की वैल्यू क्या होगी बताओ? जो कॉस टेन सिक्सटी की वैल्यू होगी, जो टेन सिक्सटी की वैल्यू होगी, याद है टेन हम लोग ऐसे लिखते थे और कॉट उसका रिवर्स लिखते थे, तो कॉट थर्टी वो होगा जो टेन सिक्सटी होगा। तो टेन सिक्सटी क्या होता है? टेन सिक्सटी कैसे याद कराया था? Zero, one by root three, one और रूट थ्री। तो ये क्या हो जाएगा? कॉट पाई बाई थ्री, ये हो जाएगा रूट थ्री, ये हो जाएगा रूट थ्री। ध्यान से देखते रहना। तो ये क्या हो जाएगा? Cot, sorry minus cot pi by six, ये माइनस का माइनस और ये क्या होगा? रूट थ्री, ये रूट थ्री। अब टेन इनवर्स माइनस थीटा आ गया, tan inverse minus theta, tan inverse minus theta क्या हो जाएगा? टेन इनवर्स माइनस थीटा हो जाएगा minus tan inverse theta, minus tan inverse theta. अब बताओ टेन के केस में, टेन के केस में रूट थ्री किसकी वैल्यू होती है? Zero, one by root three, one root three, यानी सिक्सटी की वैल्यू होती है। और सिक्सटी किसको बोलते हैं? पाई बाई थ्री को बोलते हैं। तो ये हो गया आंसर, ये हो गया आंसर। ये तो मैं मेथड वन बताया, ये मैं मेथड वन बताया। हमेशा ना 180 को लेना, मैं बोला हमेशा 180 को लेना या 360 को लेना, जिसमें ना ये चेंज नहीं होता। ये देखो ये चेंज हो गया ना। मैं आप लोगों को क्या बताया था कि आ, 90 और 270 डिग्री में चेंज होता है, तो इसको ना यहाँ पे करने से बचना, हमेशा 180 या 360 लाने की कोशिश करना। अब देखो मैं बता रहा हूँ कैसे, मेथड वन हो गया ये, ये मेथड वन, ये मेथड वन। अब मेथड टू की बारी, मेथड टू कर रहा हूँ और आप लोग मेथड टू से जाना। ये देखो मेथड टू, पहले दिया क्या है, tan inverse, tan inverse, tan inverse tan two pi by three, ठीक है, टू पाई बाई थ्री एक सौ बीस होता है और मेरा रेंज से बाहर है, तो मैं कैसे करूंगा, एक सौ, एक सौ अस्सी में ले जाओ। तो 120 को आप लोग कैसे लिख सकते हो, 120 को 180 के टर्म में, 180 के टर्म में या 360 के टर्म में। अभी 180 के टर्म में करेंगे, मतलब 360 में तो बहुत घटाना पड़ेगा 180 लाने के लिए, तो सिर्फ हम लोग 180 में, सॉरी 120 लाने में, तो हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ 180 में घटा के देखते हैं। तो 180 में अगर मैं 60 घटा दूं तो 120 आ जाएगा। तो 180 में, 180 में मैं 60 घटा दूं, मतलब pi by, pi by three minus कर दूं ये, ठीक है, ये हुआ। ठीक है, तो देखो क्या होता है, तो tan पाई माइनस थीटा क्या होगा, tan pi minus theta, tan pi minus theta क्या होता है, पाई में चेंज नहीं होता, टेन थीटा होता है। थीटा की जगह क्या है, पाई बाई थ्री, थीटा की जगह है पाई बाई थ्री। अब देखो कौन से चतुर्थांश में टेन, ये वाला देखो 180 माइनस थीटा, 180 माइनस थीटा दूसरे चतुर्थांश में होता है, दूसरे चतुर्थांश में होता है, और दूसरे चतुर्थांश में ना टेन माइनस होता है, तो ये माइनस। ठीक है, अब देखो क्या करूंगा मैं, इसको ऐसे माइनस को अंदर कर दो, ये tan minus pi by three, क्योंकि टेन माइनस थीटा होता है माइनस टेन थीटा, तो मैं माइनस टेन थीटा को ऐसे लिख सकता हूँ। अब आप लोग रफली बोल सकते हो कि हाँ भाई ये तो रेंज में आ गया, अब ये ये कट गया, तो क्या आया मेरा फाइनल आंसर, मेरा फाइनल आंसर क्या आया, माइनस पाई बाई थ्री। देखो दोनों से वही आया, दोनों से वही आया। यहाँ पे क्या करना पड़ा बताऊं, यहाँ पे क्या करना पड़ा कि हम लोग को ना टेन में चल रहे थे हम लोग, और हम लोग को ना कॉट मिल गया था, तो फिर लफड़ा हो गया, कॉट की वैल्यू पुट करनी पड़ी और ले आए, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं। इसमें अगर ना पाई या 360 रखते हो ना, अगर 360 रखते, 360 में कितना घटाते कि आपको 120 आता, तो बहुत घटाना पड़ जाता। तो मैं क्या किया, 180 सामने था तो 180 में से 60 घटाया तो मेरे को 120 मिल गया, क्योंकि 120 को मैं 180 माइनस 60 लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे ना जो टेन चल रहा है और यहाँ पे हम लोग को टेन ही मिलता है, क्योंकि 180 में तो चेंज नहीं होता, तो फिर अच्छा रहता है ना, फिर तो ऐसा कर देते हैं, अच्छा लगता है। तो आप लोग को जो पसंद है वो करो, बस सही करके आना। अब देखो तीसरा अगर आप लोग समझ गए होगे ना, तो मैं आशा करता हूँ कि तीसरा आप लोग बना के दिखाओ। तो हल में लिखा, हाँ हल लिख रहा मैं, ये हुआ cos inverse, cos inverse cos three pi by four. अब हम लोग तो रेंज, रेंज देखते हैं, रेंज क्या होता है, इसका परिसर क्या होता है, इसका परिसर होता है जीरो से 180 तक, ये है परिसर। तो ये दिया क्या है, थ्री पाई बाई फोर, ये थ्री पाई बाई फोर का मतलब होता है three into one eighty upon four, तो ये चार एकम चार, चार चौक सोलह और चार पंचे बीस, यही आएगा। तो कितना आया ये, इसका मतलब क्या होता है, पैंतालीस दूनी नब्बे और एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस क्या रेंज में है, ये क्या होता है, जीरो से पाई मतलब जीरो थीटा पाई का मतलब होता है 180। बोलो क्या रेंज में है 135, रेंज में है, हाँ तो ठीक है, तो रफली कट गया, रफली कट गया बोलेंगे और लिख देंगे थ्री पाई बाई फोर यार, डायरेक्ट ये लो, डायरेक्ट खत्म खत्म क्वेश्चन, सीधा आगे बढ़ना, सीधा आगे बढ़ो। अब देखो हल में लिखा, हल, हाथ नहीं रुकना चाहिए, कुछ सोचना वोचना नहीं, इतना प्रैक्टिस कर लो कि हाथ एक बार अगर चालू हो रहा है ना तो सीधा आंसर में, आंसर में हाथ रुकना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक एक लाइन में सोच रहे हैं क्या होगा कैसे होगा, अरे नहीं करना है ये सब, बोला मैं नहीं करना है।
प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करो, युद्ध में जाने से पहले ना जितना प्रैक्टिस हो सकता है कर लो। ये क्या है, sine, sine inverse, okay, sine three pi by five, okay. Sine का रेंज क्या आप लोगों को पता है क्या? ये होता है माइनस पाई बाई टू से लेकर पाई बाई टू तक, जिसमें माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू भी इंक्लूड है। थ्री पाई बाई फाइव क्या होता है, ये रफ वर्क में आप लोग कर सकते हो, फेयर में भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, पर रफ वर्क में करना, और अगर फेयर में भी करोगे ना तो साइड में करना, दिक्कत वाली बात नहीं है, अच्छा ही होगा अगर कर दे रहे हो तो, इसमें कोई बुरा नहीं। तो three into one eighty upon five, ठीक है, कट रहा है क्या? देखो पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह और पाँच छक्का तीस, ठीक है। तो छत्तीस इंटू थ्री, छः बारह, छः तिया अट्ठारह का आठ और एक तीन तिया नौ दस, एक सौ आठ आ रहा है। क्या बताओ, ये जो है माइनस नब्बे से नब्बे तक में एक सौ आठ आता है क्या? नहीं आता। किसी ना पैदा होते साठ बच्चे को भी पूछ दूंगा ना कि इसमें आ रहा है क्या एक सौ आठ, तो बोलेगा नब्बे से बाहर है, नहीं आ रहा है। तो अरेंज करेंगे, अरेंज करेंगे, ये एक सौ आठ है, ये एक सौ आठ है, तो अरेंज करेंगे। तो देखो अरेंज कैसे करेंगे, वही मैं बोला। अब ध्यान से देखो, अब ध्यान से देखना नहीं जो बताने जा रहा हूं मैं, साइन ध्यान से देखो, अब ट्रिक बताने जा रहा हूं मैं इसमें थोड़ा सा। अब मैं बोलता हूं हमेशा एक सौ अस्सी में घटाओ, तो एक सौ अस्सी में मैं कितना घटाऊंगा, एक सौ अस्सी में मेरे को कितना घटाना पड़ेगा कि ये आ जाए, बहत्तर घटाना पड़ेगा। एक सौ अस्सी में मैं अगर एक सौ अस्सी में मैं अगर बहत्तर घटाता हूं तो मेरे पास एक सौ आठ आता है, और एक सौ आठ तो दिया ही हुआ है हमारा कितना, थ्री पाई बाई फाइव। अब एक सौ अस्सी को हम लोग बोलते हैं पाई। अब बहत्तर को क्या बोलूं मैं, बहत्तर को क्या बोलूं, बहत्तर को क्या बोलूं, हाँ डिग्री में से, डिग्री से आप रेडियन में कन्वर्ट कर सकते हो, डिग्री से रेडियन में कन्वर्ट कर सकते हो, टाइम लग जाएगा। तो कैसे करना है, टाइम लग जाएगा, तो ध्यान से देखना, टाइम लग जाएगा तो ध्यान से देखना कैसे करते हैं, इससे पहले वाले में भी कर लेना। ये जो हर में लिखा है ना उसको लिख लो, और एक ये जो पाई है ना, पाई, ये जो सामने पाई के सामने जो गुणांक है उसको मत लिखना, क्या है पाई है तो पाई लिख लो, और जो भी हर में है उसको एज इट इज लिख दो, उसको एज इट इज लिख दो। क्लियर है, ठीक है। और यहाँ पे पाई लिख दो, क्या बोला मैं, ऊपर वाला पाई को ऐसे ही लिख दो, बटे जो भी नीचे है उसको ऐसे ही लिख दो, और यहाँ पे पाई लिख दो, और यहाँ पे पाई लिख दो। अब ध्यान से देखो, यहाँ पे कुछ नहीं है तो उसका मतलब एक है, है ना, उस कुछ नहीं है तो उसका मतलब एक है। देखो अब इसका गुणा मैं इससे करूंगा तो आएगा फाइव पाई, इसका गुणा पाई का गुणा मैं पाँच से करूंगा तो आएगा फाइव पाई। फाइव पाई में मैं क्या करूं कि तीन पाई आ जाए, तो फाइव पाई में आप क्या करो, दो पाई घटा दो, तो मैं क्या करूंगा माइनस टू कर दूंगा। समझ में आया क्या बोला? शांत रूप से देखो, शांत रूप से देखो, फिर से बता रहा हूँ, शांत रूप से देखो, फिर से बता रहा हूँ, शांत रूप से देखो। ये जो है पाई, पाई लिख दो, बटा पाँच लिख दो और यहाँ पे ये लिख दो, बस। अब इन दोनों का गुणा करो, क्या आएगा, पांच पाई आएगा। पांच पाई में क्या जोड़ूं या घटाऊं कि तीन पाई आ जाए? बोलो पांच पाई में कुछ जोड़ के तीन पाई ला सकते हो? नहीं। तो पांच पाई में क्या करोगे, पांच पाई में, पांच पाई में दो पाई घटा दो, तो ये तो पांच पाई हो गया, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके माइनस यहाँ पे टू कर दो। अब अगर इसका ओवरऑल आप लोग लघुत्तम निकालोगे तो देखना ये कैसा आएगा, लघुत्तम आएगा पाँच और क्या होगा फिर यहाँ पे कुछ नहीं है तो एक, तो लघुत्तम क्या आएगा, ये हो जाएगा पाँच पाई माइनस टू पाई, तो कितना हो जाएगा थ्री पाई बटा फाइव आएगा वही। तो ऐसे करके निकालने का जस्ट मैं एक शॉर्टकट आपको बता दिया, क्लियर है। अब देखो क्या होता है, साइन इनवर्स साइन 180 माइनस थीटा क्या होता है, 180 में चेंज नहीं होता, sine 180 minus theta sine theta होता है। ये कर लो टू पाई बाई फाइव। कौन से चतुर्थांश में है साइन 180 माइनस थीटा, दूसरे चतुर्थांश में, और दूसरे चतुर्थांश में साइन धनात्मक होता है तो यहाँ पे धन लिखा। अब टू पाई बाई फोर देखो रेंज में है कि नहीं, क्या होता है two pi by four, two pi by sorry two pi by five है, तो ये two into one eighty upon five, ये पाँच एकम पाँच, पाँच दिया पंद्रह, पाँच छक्का तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, अरे यार बहत्तर तो अंदर में है, तो रफली बोलूंगा ये ये खत्म हो गया, तो मेरे पास बचा है टू पाई बाई फाइव इसका आंसर। ये लो, क्लियर है। तो चलो ये करके दिखाओ, ये आप लोग का होमवर्क है, ये आप लोग का होमवर्क है, ये मैं होमवर्क लिखा। जो भी बच्चे सीरियसली ढंग से पढ़ रहे हैं वो इसका कमेंट करके बताएंगे मेरे को, इसका कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। पहले देख लेना रेंज में है कि नहीं है। अब देखो ये मजेदार क्वेश्चन आया, क्वेश्चन नंबर सात, मस्त है, और ऐसे क्वेश्चन आएंगे दो नंबर के लिए, ये क्वेश्चन आएंगे, ये मस्त है। देखो ध्यान से देखना, हल करके मैंने लिखा, हल करके मैंने लिखा, हल करके मैं क्या लिखा, हल करके मैं हल ही लिखूंगा। क्या दिया हुआ है, tan inverse two cos two sine inverse one by two. वाह कितना प्यारा दिया हुआ है, कुछ नहीं वैल्यू बस तो लिखना है। देखो tan inverse two cos Two sine inverse one by two, देखो sine inverse one by two, one by two किसमें आता है, साइन में। देखो जीरो एक बटा दो, एक बटे दो किसमें आता है, तीस में आता है। तो sine inverse one by two किसकी वैल्यू है, तीस की वैल्यू है। देख लो ऐसा करते हैं, ये हो गया साइन तीस, तीस का मतलब पाई बाई छः, इसकी वैल्यू होती है एक बटा दो, एक बटा दो। अब मैं दोनों पक्षों में साइन इनवर्स कर दूं या इस साइन को उधर भेज दूं तो क्या हो जाएगा, pi by six sine inverse one by two. कुछ नहीं, आप लोग को बस देख लेना है कि sine inverse one by two हमारे किस रेडियन या डिग्री के मान में होता है, तो पाई बाई सिक्स के में होता है। तो इसमें लिख देता हूँ कि sine inverse one by two pi by six है। अब ये दो एक कम दो, दो तिया छः, ठीक है। ये होता है tan inverse two cos pi by three. अब देखो कॉस पाई बाई थ्री है, इनवर्स नहीं है, तो कॉस पाई बाई थ्री मतलब कॉस सिक्सटी होता है। कॉस सिक्सटी की वैल्यू बताओ, टेन इनवर्स टू, ये कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, कॉस सिक्सटी की वैल्यू वन बाई टू होती है, ये याद होना चाहिए भाई। ये टू से टू कैंसल, तो कितना बचा, ये बचा टेन इनवर्स वन। अब टेन इनवर्स वन देखो, टेन इनवर्स वन किस रेडियन या किस डिग्री में होता है, टेन इनवर्स वन देख लो किसमें होता है, पाई बाई फोर में होता है, और ये हो गया आंसर। इसलिए आप लोग को महत्वपूर्ण सारणी आप लोग को बताया गया है, चतुर्थांश बताया गया है। अगर वो आप लोग इससे पहले का जो लेक्चर है ना, जिसमें मैं फर्स्ट टू लेक्चर में बताया हूँ, तो ये आप लोग को ऐसे ही बनेगा यार, ये आप लोग को ऐसे ही बनेगा, ये आप लोग को ऐसे ही बनेगा। तो ये आप लोग का होमवर्क दिया मैं, क्यों होमवर्क दिया, क्योंकि सेम इसके जैसा है, आप लोग को वैल्यू पुट करना है, आप लोग को वैल्यू पुट करना है। लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। इस ना, इस क्वेश्चन को ना थोड़ा सा आप लोग चेंज करोगे, क्यों, अगर मैं साइन इनवर्स दिया हूं तो थोड़ा बढ़ा जाएगा, ये चार नंबर के लिए जब कराएंगे तो हम लोग इसको करा देंगे। तो यहाँ पे ना आप साइन की जगह, आप साइन की जगह, ठीक है क्वेश्चन ठीक है बन सकता है, तो साइन की जगह आप ना टेन लिखो, साइन की जगह आप लोग ना टेन इनवर्स पाँच बटे बारह हम लोगों को क्या है सिद्ध करना है। ये ना बढ़ा जाएगा तो इसको चार नंबर के लिए में लेंगे हम लोग, ठीक है। तो ध्यान से देखेंगे अपन, हल किया मैं, ये मैं हल किया, हल क्या दिया हुआ है, two tan inverse one by five, one by five is equal to tan inverse, tan inverse five by twelve, five by twelve. तो हम लोग को इतना बराबर इतना सिद्ध करना है, सिद्ध करने का क्वेश्चन। तो लेफ्ट हैंड साइड में लिया, लेफ्ट हैंड साइड देखो, लेफ्ट हैंड साइड क्या दिया है, two tan inverse, two tan inverse one by five, गजब यार, two tan inverse one by five, two tan inverse one by five, ठीक। इसका एक फॉर्मूला होता है, इसका एक फॉर्मूला होता है, देखो क्या, two टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला होता है tan inverse tan inverse two x बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये एक फॉर्मूला होता है। तो ध्यान से देखो, ये हो गया two tan inverse x, x की जगह क्या है, एक बटे पाँच है। देखो एक्स की जगह एक बटे पाँच है, तो जहां जहां पे भी एक्स है वहां एक बटे पाँच लिख देंगे, कोई दिक्कत। तो फॉर्मूला लगाया टू टेन इनवर्स एक्स का, तो फॉर्मूला क्या होता है, tan inverse, tan inverse two x, two x, ये टू एक्स की वैल्यू एक बटा पाँच upon one minus x square, one minus x square, one minus x क्या है, एक बटे पाँच, एक बटे पाँच का स्क्वायर होता है एक बटा पच्चीस, एक बटा पच्चीस। कोई दिक्कत है क्या? मामूली सा कैलकुलेशन, ठीक है। तो ये हो जाएगा टेन इनवर्स, टेन इनवर्स दो बटे पाँच, दो बटे पाँच, और यहाँ क्या निकालूंगा, लघुत्तम निकालूंगा। तो लघुत्तम इसका क्या आया, लघुत्तम इसका क्या आया, इस ब्रैकेट को और थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, इसको एक बार और इसको मिटा के लिख देते हैं। तो ये हो जाएगा टेन इनवर्स, टेन इनवर्स दो बटा पाँच, दो बटा पाँच, लघुत्तम आएगा आपका पच्चीस, लघुत्तम क्या आया, लघुत्तम पच्चीस आएगा। तो क्या हो जाएगा, पच्चीस माइनस एक, पच्चीस माइनस एक, ये पच्चीस माइनस एक क्या आने वाला है, ध्यान से देखो, हो गया आंसर आ गया। दो मार्क्स के लिए आता है, दो मार्क्स के लिए आता है, तो सड़ा सड़ा हाथ पांव चलना चाहिए। तो ये हो गया दो बटे पाँच, दो बटे पाँच बटे पच्चीस में एक गया, कैलकुलेटर उठाओ, बहुत टफ है, चौबीस बटा पच्चीस आ गया। अब इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, टेन इनवर्स जब अंश बटा हर और अंश बटा हर के रूप में होता है तो हम लिखते हैं अंश बटा हर गुणा करके इस नीचे वाला अंश बटा हर को पलट देते हैं, तो ये हो जाएगा पच्चीस बटा चौबीस रेसिप्रोकल, ठीक है। तो देखो कुछ कट रहा है क्या, पाँच एकम पाँच, पचम पच्चीस, दो एकम दो, और ये बारह बार में जाएगा, तो क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स, टेन इनवर्स पाँच बटे बारह, पाँच बटे बारह। देखो यही टेन इनवर्स पाँच बटे बारह हम लोग को सिद्ध करना था, तो यहाँ पे हो गया लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। तो दो मार्क्स से क्वेश्चन आप लोग को क्वेश्चन नंबर नौ तक आप लोगों को मैं कराया, और अभी आऊँगा अगले वीडियो में, अगले वीडियो में कुछ क्वेश्चंस और देखेंगे दो मार्क्स के, ठीक है। तो ये आप लोग से यार बनना चाहिए, मैं होप लगा के बैठा हूँ कि आप लोग से ऐसा क्वेश्चन बनेगा। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच। तब तक इस सीरीज का आनंद लेते रहिए और परीक्षा में भौकाल मचाने के लिए अपन लोग रेडी रहते हैं। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच।